Hi all, welcome back to my YouTube channel AMJ4YOU. स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel AMJ4YOU में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है कि नए सेशन स्कूल्स के स्टार्ट ऑलमोस्ट हो गए हैं या नहीं हुए हैं, तो एडमिशन स्कूल्स की तरफ से स्टार्ट हो चुके हैं। कुछ ऑफर्स रखे गए हैं कि अगर आप अपने बच्चे का एडमिशन अभी से करवाते हैं तो कुछ आपको डिस्काउंट भी दिया जाएगा। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bachpan play school Mahendergarh branch plus जो उनकी एट्थ क्लास तक स्कूल है उसके बारे में। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो अपनी वीडियो है उसमें आज हम बात करेंगे play school की क्लासेस की, उसमें कंप्लीट उनका जो Fees Structure उन्होंने बताया है उसमें क्या-क्या रहने वाला है, क्या-क्या उसमें मिलेगा आपको और आपको क्या-क्या चार्जेस पे करनी पड़ेगी। प्लस हम बात करेंगे कि ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस क्या रहने वाले हैं आपके बच्चे के लिए अगर आप बच्चे को वैन से स्कूल भेजते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं bachpan play school categorisation class का, कि अगर आपका बच्चा स्टार्ट कर रहा है स्कूल को तो सबसे पहले जो क्लास स्टार्ट होगी वो होगी उनकी प्ले क्लास से। उसके बाद प्ले क्लास के बाद आता है nursery, then LKG and then UKG. तो अगर आपको पता है एलकेजी और यूकेजी की फुल फॉर्म क्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं। उसके बाद बच्चा जब फर्स्ट क्लास में आता है तो Shri Om Sai Ram academic heights public school eighth class तक है। तो उसके बाद से आप लोगों को पता है कि फर्स्ट से एट्थ क्लास तक बच्चा स्टेप बाय स्टेप जाएगा। तो इसमें आज हम बात करेंगे कि play school की Fees Structure क्या रहेगा और फर्स्ट टू एट्थ क्लास तक Fees Structure क्या रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं bachpan Play school की। इसमें चारों क्लासेज इंक्लूड रहेंगी। अगर हम बात करें फ़ीस की तो उसमें एडमिशन आ जाता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहेगा। उसके बाद एनुअल चार्जेज आते हैं तो फोर थाउजेंड, उसमें जो भी मेंटेनेंस है, बिल्डिंग मेंटेनेंस जो भी इंक्लूड रहता है वो फोर थाउजेंड रहेगा। एक्टिविटी, जो भी बच्चा एक्टिविटी परफॉर्म करता है स्कूल में, चाहे वो डांस से रिलेटेड हो, चाहे वो ड्राइंग हो, चाहे वो गेम्स हो, चाहे वो वाटर गेम्स हो, ट्रेडिशनल जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो सब इंक्लूड होती हैं। तो उसके इन्होंने फोर थाउजेंड चार्ज रखे हुए हैं। प्लस जो एक एडमिशन किट है उसका फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड चार्जेस रखा हुआ है। इसमें आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं, बुक्स भी हैं, नोटबुक्स भी हैं, एक थ्री सिक्सटी पेन आया है जो कि डिजिटल क्लासेस वगैरह जो है वो ऑपरेट होंगी, उससे आप अपने बच्चे को भी वो घर भी लॉगिन करवा के दिलवा सकते हो वो क्लासेस। इसके अलावा जो रहेगा ट्यूशन फीस, तो वो इन सभी क्लासेस के लिए जो ट्यूशन चार्जेस रखे हैं वो रखे हैं two thousand two hundred per month. तो ये BACHPAN Play school की जो चार क्लासेस हैं उनका Fees Structure रहने वाला है। इसके बाद बात करते हैं अगर आपका बच्चा जब फर्स्ट क्लास में जाता है तो मैं इस स्कूल की बात कर रहा हूँ, Shri Om Sai Ram academic heights की महेंद्रगढ़। जब फर्स्ट क्लास फर्स्ट से एट तक admission, annual and activity charges plus admission kit, वो इन सभी क्लासेस का सेम है। स्टार्ट होगा five hundred rupees admission plus annual charges four thousand, activity charges रहेंगे फोर थाउजेंड और एडमिशन किट जो कि फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड था play school के लिए, यहाँ पे वो सिक्स थाउजेंड में आप लोगों को मिलेगा। इसमें कुछ चीज़ें आपको एडिशनली मिल जाएंगी, इसके बाद बात करते हैं ट्यूशन फीस की। तो जो ट्यूशन फीस थी वो फर्स्ट क्लास के लिए 2400 से स्टार्ट होकर हंड्रेड रुपीज़ पर क्लास इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। प्लस जो सेवन्थ और एट्थ के लिए रहेगा वो रहेगा आपका थ्री थाउजेंड रुपीज़। इसमें एक चीज़ और है, अगर आपने एडमिशन किट का play school के बच्चे का देखना चाहते हो क्या क्या इंक्लूड रहता है, तो मैं वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हो। उसमें आपको मिल जाएगा कि जो एडमिशन किट मिला है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें इन्होंने इंक्लूड रखी हुई हैं, तो वहाँ से आपको एक क्लियर आइडिया और मिल जाएगा। इसके बाद बात आती है कि अगर आपका बच्चा गांव से आ रहा है या सिटी से आ रहा है और आप उसको खुद ड्रॉप ना करके बस की फैसिलिटी दिलवाना चाहते हो, जैसा कि ऑलमोस्ट हर स्कूल में होता है, तो दो कैटेगराइज कर रखा है इन्होंने, वो भी अगर आपका बच्चा गांव से आ रहा है महेंद्रगढ़ के आसपास से या प्लस आ रहा है शहर से, तो अगर तो अगर बच्चा आ रहा है विलेज से तो आपको थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ पे करना पड़ेगा, प्लस अगर आपका बच्चा शहर से आता है तो आपको nine hundred rupees per month include करना पड़ेगा। यहाँ से अगर आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन रह जाता है तो आपकी स्क्रीन्स पे डिटेल्स विद फ़ोन नंबर आ गई हैं, आप यहाँ पे डायरेक्टली कॉल करके जो भी आपका कंफ्यूजन है वो आप यहाँ से पता कर सकते हैं। और अगर आपका कोई और कंफ्यूजन है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे कमेंट्स कर सकते हैं, जहाँ तक पॉसिबल होगा हम सॉल्यूशन के साथ आपको अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।